हेलो फ्रेंड, इसे सहाय स्वागत है मेरा EKKA KITCHEN में। आज हम लोग बनाएँगे अलग तरीका से झालमुड़ी, जो कि हम लोग का घर में बहुत ही पसंद किया जाता है। तो इस झालमुड़ी को बनाने के लिए किन किन चीज़ों की आवश्यकता है देख लेते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो इसके लिए मैं दो हरा मिर्चा को काट के ली हूँ और बेसन की सेव और एक छोटे साइज़ का टमाटर ली हूँ। टमाटर आजकल महँगा आ रहा है। और एक मीडियम साइज़ का प्याज जिसे मैं छोटे छोटे टुकड़े में काट ली हूँ। दो चम्मच नींबू का रस और ये अचार वाला तेल है, आम का अचार का तेल और ये चनाचूर। और साथ में डाल रही हूँ दो समोसा और ये दो पैकेट हाई फाई का। हाई फाई डालने से झालमुड़ी का स्वाद बढ़ जाता है। आपके पास अगर हो तो डालें, नहीं तो इसको छोड़ भी सकते हैं। एक कटोरी ले लेंगे और कटोरी में डाल देंगे समोसा को तोड़ के। तो इस तरीके से हमें समोसा को तोड़ के डाल देना है। तो देखिए मैं इस दोनों समोसा को तोड़ के डाल दी हूँ और इसमें आप डाल देंगे चनाचूर को। और चनाचूर को डालने के बाद इसमें डाल देंगे बेसन की सेव और इसमें आप डाल देंगे कटा हुआ प्याज और साथ में डाल देंगे कटा हुआ टमाटर को। और इसमें आप डाल देंगे हरा मिर्चा को। आप झाल खाते हैं तो मिर्चा का मात्रा बढ़ा सकते हैं। तो इसमें मैं एक कटोरी मुढ़ी डाल दी और एक कटोरी मुढ़ी डाल देंगे इसमें। तो देखिए मैं टोटल दो कटोरी मुढ़ी डाल दी। और इसमें आप डाल देंगे नींबू का रस और अचार वाला तेल। तो देखिए मैं अचार वाला तेल डाल दी और अच्छा से मिक्स कर लेंगे। तो इस तरीके से हमें अच्छा से मिक्स कर लेना है। ध्यान रहे कि मैं एक चीज़ डालने भूल रही हूँ और वो है हाई फाई। तो हाई फाई का पैकेट को इस तरीके से हमें लेना है और ये देखिए इस तरीके से हमें चिड़ने के बाद इस तरीका का होता है हाई फाई। हाई फाई को हम लोग बिना पकाए ही खा सकते हैं, वो रेडीमेड कुक वाला है। तो इसे हम लोग ऐसे तोड़ लेते हैं और उसमें जो मसाला होता है उसको डाल के सान के खाते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। तो मैं आज इसको झालमुड़ी में डाल रही हूँ और ये मसाला को झालमुड़ी में डाल सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है, पर मैं आज नहीं डाल रही हूँ, आप चाहे तो इसको डाल सकते हैं। और इस तरीके से मैं दो पैकेट हाई फाई का ली हूँ और उसको डाल दी हूँ और अच्छा से मिक्स कर लेंगे। और चनाचूर में भी नमक होता है और समोसा में भी नमक था, तो मैं नमक नहीं डाली हूँ। तो नमक मुझको थोड़ा कम लग रहा है, तो इसमें आप डाल देंगे आधा चम्मच काला नमक। काला नमक डाल के अच्छा से मिक्स कर लेंगे। तो इस तरीके से हमें अच्छा से मिक्स कर लेना है। तो देखिए हम लोग का बहुत ही स्वादिष्ट और मज़ेदार सा झालमुड़ी बन के तैयार है। झालमुड़ी से बहुत ही अच्छा खुशबू आ रहा है, तो झालमुड़ी को परोस लेते हैं। मेरा ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।